नमस्कार साथियों, तो आज है 19 जून 2024। बाजार में आज थोड़ा सा वॉलेटिलिटी, थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 आखिर में क्लोजिंग दिया लगभग 23,521 पॉइंट पे, लगभग 0.15% गिरावट के साथ। अब सवाल उठता कि कल बृहस्पतिवार के दिन क्या होगा। एक तो देखिए कल निफ्टी 50 की एक्सपायरी, ऊपर से कल प्री बजट की मीटिंग भी है, तो क्या होगा कल जानेंगे इस वीडियो में। साथ में share market से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ एस डी एस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल मार्केट प्रेडिक्शन। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना और खास करके इस वीडियो की आखिरी 3 मिनट पे हम मार्केट को एनालाइज करेंगे, उस पार्ट को तो कतई मिस मत करना, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि कल यानी 20 तारीख को बाजार किस तरफ मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया एच डी एफ सी सिक्योरिटीज नाम करके एक ब्रोकरेज द्वारा एनालिस्ट ने, इनके अकॉर्डिंग आज की डेट पे निफ्टी 50 जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया वहां से देखिए फर्दर वॉलेटाइल हो सकता है, मतलब मार्केट जो है थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकता है, बट इन केस अगर गिरावट हो गया तो लगभग 23,300 तक जा सकता है। और दूसरा एक और एनालिस्ट ने इस टॉपिक को कवर किया, आपकी मनी कंट्रोल की वेबसाइट में अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा, टेक्निकल व्यू, निफ्टी में consolidate before marching toward 24,000, bank Nifty approaches 52,000। जैसे कि आज हमने देखा ऑलमोस्ट 52,000 के आसपास बैंक निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई को टच भी किया और उसके साथ साथ निफ्टी 50 की बात करें बीच में थोड़ा सा स्पाइक भी देखने को मिला था। बट यहाँ पे जो दूसरे एनालिस्ट ने मेंशन किया कि निफ्टी हो सकता है कि थोड़ा सा कंसोलिडेट करे 24,000 का जो बेंचमार्क है वो टच करने से पहले। तो मतलब अगर देखा जाए कि एनालिस्ट के अकॉर्डिंग मार्केट अभी थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकता है शॉर्ट टर्म बेसिस पे कुछ दिनों। अब देखिए सामने आपकी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग है, कल प्री बजट मीटिंग, अब नेक्स्ट महीने पे यूनियन बजट पेश किया जाएगा, तो कहीं ना कहीं बाजार थोड़ा सा I think कि वॉलेटाइल हो सकता है। ऊपर से आप देखिए जून का महीना जैसे ही खत्म होगा, जुलाई से एक एक करके कंपनी की रिजल्ट भी आउट होना शुरू हो जाएगा क्वार्टर वन पे, है ना। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइए कि कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो न्यूज़ की हेडलाइन, एफएम यानी finance minister Sitharaman chairs first pre budget consultation meeting in New Delhi. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इससे रिलेटेड देखिए कुछ भी अपडेट आ जाएगा तो कल मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। I think कि मोस्ट प्रॉब्ली कल दोपहर 2-3 बजे के पहले ही इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ खबर तो आ जाएगा। अब ऐसा नहीं कि ये कंप्लीट जैसे यूनियन बजट होता है वो बजट रहेगा, ये प्री बजट मतलब थोड़ा बहुत आपको हो सकता है कि हिंट देखने को मिले, थोड़ा बहुत, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे अपडेट आएगा इससे रिलेटेड मैं आपको शेयर कर दूंगा। ओके, अच्छा नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ थोड़ा सा आप देख लीजिए, ये है आज लगभग एक बज के पंद्रह मिनट का न्यूज़ है दोपहर को। Buffett indicator labels Indian market as modestly overvalued, project 5.8% annual return, lowest among E M peers. क्या मतलब, क्या वॉरेन बफेट सर ने यहाँ पे कहा इंडियन मार्केट के लिए? तो जी नहीं। बफेट इंडिकेटर्स बेसिकली देखिए जो वॉरेन बफेट सर जो कि एक लेजेंडरी इन्वेस्टर्स हैं ग्लोबली, तो उनको थोड़ा सा सम्मान देने के लिए एक इंडिकेटर का नाम रखा है बफेट। जैसे कि नॉर्मल इंडिकेटर होता है ट्वेंटी डेज़ की एम ए, फिफ्टी डेज़ की एम ए हो गया, बोलिंजर बैंड हो गया, आर एस आई इंडेक्स हो गया, ये सारे इंडिकेटर्स हैं जिसके थ्रू हमें मालूम पड़ता है कि अभी बाजार किस तरफ है, क्या ओवर वैल्यूड पे है, क्या अंडर वैल्यूड पे है, क्या फ्लैट है, न्यूट्रल है। तो बफेट इंडिकेटर भी एक इंडिकेटर है जो कि वॉरेन बफेट सर को सम्मान देते हुए इस इंडिकेटर का नाम रखा है। तो ये जो इंडिकेटर्स है, इस इंडिकेटर्स के थ्रू मालूम पड़ा कि इंडियन मार्केट आज की डेट पे मॉडेस्टली ओवर वैल्यूड है, मतलब थोड़ा सा बोल सकते हो ओवर वैल्यूड पे है। साथ में इस इंडिकेटर्स के थ्रू ये भी मालूम पड़ा कि लगभग एनुअली 5.8% के आसपास रिटर्न दे सकता है। अब देखिए इंडिकेटर्स इंडिकेटर्स होता है, टाइम के साथ साथ बदल भी जाता है, ठीक है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट अदानी ग्रुप के शेयर होल्डर के लिए, खास करके पावर एंड ग्रीन के शेयर होल्डर के लिए बहुत अच्छी अपडेट है। Adani to invest 100 billion dollar, बाप रे बाप, in energy transition project and more. जी हाँ दोस्तों, अदानी ग्रुप ने ये प्लान किया कि नेक्स्ट कुछ सालों पे 100 बिलियन डॉलर के इन्वेस्ट होगा। मैं आपको जानकारी के लिए बता के रखना चाहता हूँ, आज की डेट पे जो यूएसडी और इंडियन करेंसी की रेशियो चल रहा है उसके अकॉर्डिंग 100 बिलियन डॉलर मतलब लगभग आठ से साढ़े आठ लाख करोड़ के आसपास नेक्स्ट कुछ सालों पे दोस्तों इन्वेस्टमेंट होगा। तो मतलब ऑब्वियसली देखिए बड़े ग्रुप है, बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, तो ऑटोमेटिकली ये सारे जो सेक्टर्स हैं पावर सेक्टर से रिलेटेड या ग्रीन सेक्टर से रिलेटेड आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। अच्छा, नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट अपडेट आप देख लीजिए, retail investors play with a time bomb but RBI and SEBI are watching. तो जैसे कि आपको मैं कल भी एक न्यूज़ शेयर किया था दोस्तों, आप अगर इस चैनल को फॉलो करते हो या कल रात की साढ़े दस की वीडियो आपने देखा तो आपको बहुत अच्छे से याद होगा, मैं आपको ये न्यूज़ शेयर किया था कि आज की डेट में जो एफ एन ओ यानी फ्यूचर एंड ऑप्शन पे इतना ज़्यादा वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, खास करके हमने देखा न्यू न्यू इन्वेस्टर जिनको एफ एन ओ के बारे में कुछ भी मालूम नहीं है, उनको उनका रिस्क भी मालूम नहीं है, रिवॉर्ड्स भी मालूम नहीं है, आके मुंह उठा के कहीं से भी टिप्स मिल के इन्वेस्ट किया, आरबीआई और सेबी उसके ऊपर नज़र रख रहा है। और यहाँ पे आज की डेट पे एक एनालिस्ट के द्वारा ये मेंशन किया कि रिटेल इन्वेस्टर्स जो है बेसिकली एक टाइम बॉम्ब को लेके खेल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस स्टेटमेंट के ऊपर आपका क्या विचार है कमेंट करके बताइए। ओके, नेक्स्ट देखिए ग्लोबल मार्केट। अच्छा, यहाँ पे आज ना एक्चुअली यूएस में कुछ नेशनल हॉलीडेज़ की वजह से आपकी यूएस मार्केट जो है कंप्लीटली क्लोज है। अब देखिए हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है बिकॉज यूएस की जो नॉर्मल इंडेक्स है डॉ जोन्स नैस्डैक वो क्लोज है, बट उसका जो फ्यूचर है वो अभी भी ओपन है। मैं आपको थोड़ा रिफ्रेश करके दिखाता हूँ वहाँ पे अभी क्या हलचल चल रहा है। तो आप देख सकते हो एकदम लेटेस्ट अपडेट के अकॉर्डिंग अभी डॉ जोन्स का फ्यूचर जो है लगभग 0.16% नीचे है। At the same time Nasdaq की फ्यूचर की बात करें, ध्यान से देखिए यहाँ पे नैस्डैक 100 फ्यूचर्स अभी अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 0.18% पॉजिटिव में चल रहा है। अब चलिए इसको बेस करके अभी गिफ्ट निफ्टी का क्या पोजीशन है मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये जो अपडेट आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ अभी रात की दस बज के पैंतीस मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप गिफ्ट निफ्टी के पोजीशन देख सकते हो पाँच सौ छत्तीस पॉइंट पे, ठीक है। मतलब आज की डेट पे निफ्टी फिफ्टी जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया उससे बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है, उसके आसपास ही है। और आपके जानकारी के लिए मैं बता के रखना चाहता हूँ, नॉर्मल जो इंडेक्स होता है यानी निफ्टी फिफ्टी, इससे जो गिफ्ट निफ्टी होते हैं वो लगभग पचास से सौ पॉइंट ऊपर ट्रेड करना चाहिए। तो उसके हिसाब से आप कैलकुलेट करके देख लीजिए कि एक्चुअल में आज अभी गिफ्ट निफ्टी थोड़ा सा कमजोरी के साथ ही ट्रेड कर रहा है, ठीक है। पर ये सबके बीच में दोस्तों एक अच्छी खबर भी आप लोगों के लिए, ऐसे नहीं कि सारे खबर, अ, अ, यहाँ पे नेगेटिव है। तो एक अच्छी खबर ये है कि आज की डेट पे ना बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा कोई पाँच सौ, छः सौ, हज़ार, डेढ़ हज़ार नहीं बल्कि इससे बहुत ज़्यादा खरीदारी देखने को मिला। आइए देख लेते हैं एफ एस डी एस का जो आज कारोबार हुआ। पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों इस टाइप की वीडियो हर रोज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। आज की डेट पे दोस्तों डी I S ने खरीदारी किया सात हज़ार एक सौ सात करोड़ की शेयर मैं आपको लिख के देता हूँ पास में। ये डी I S का खरीदारी है और ये हो गया आपका एफ एस का खरीदारी। एफ एस ने खरीदा सात हज़ार नौ सौ आठ करोड़ की टोटल नेट वैल्यू। अब आपके दिमाग में दोस्तों जरूर आया होगा कि भाई साहब वो सब तो ठीक है, इतना खरीदारी किया तो हमारे पोर्टफोलियो में गिरावट क्यों हुआ? दोस्तों आपके पोर्टफोलियो में जो सारे सेक्टर्स या शेयर्स की वेटेज सबसे ज़्यादा है, I think कि वो स्मॉल कैप, मिड कैप या पी एस यू है। आज बेसिकली वहाँ पे गिरावट हुआ। और आप अगर थोड़ा सा स्टडी करेंगे, एफ एस का स्टेक कहाँ पे मालूम है सबसे ज़्यादा है? बैंक्स के अंदर, बड़े banks, H D F C bank, I C I C bank, आप देख लीजिए तीन परसेंट, एक परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया। Infosys या हम बात करें, अ, आपके एक्सिस बैंक हो गया, आपकी कोटक महिंद्रा हो गया, तो जिस वजह से बेसिकली आज बैंक निफ्टी के अंदर इतना ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला। क्लियर हो चुका है बेसिकली जो डी एस और एफ एस का होल्डिंग है वो जो बड़े बैंक्स है खास तौर से वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इसराइल और हमास के बीच में अभी पुराना मतलब कोई न्यू न्यूज़ नहीं है, बट एक छोटा सा न्यूज़ ये है कि इसराइल थोड़ा सा थ्रेट दिया है लेबनान को कि अभी आगे ऑल आउट वॉर हो सकता है, मतलब इसराइल की तरफ से। बाकी इजरायली टॉप इंडेक्स टी थर्टी फाइव आज लगभग फ्लैट में क्लोजिंग दिया, कोई बहुत बड़ा तेजी या गिरावट देखने को नहीं मिला। खैर दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट था आपके साथ शेयर कर लिया। अब चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके बाकी डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे बहुत ही ध्यान से सुनना। सबसे पहली बात देखिए, ये जैसे कि लास्ट कुछ दिनों से आपको मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए डॉ जोन्स और नैस्डैक का जो फ्यूचर है कल सुबह सुबह ओपन होगा, उसको बस एक बार ट्रैक कर लेना, दूसरा बैंक निफ्टी को ट्रैक करना, बिकॉज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडेक्स है। तो जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल पे आपने देखा होगा, मैं मेंशन किया कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो बाजार में गिरावट होगा। कैसा नहीं हुआ दोस्तों, अगर आप गौर से देखेंगे आज की डेट पे निफ्टी फिफ्टी का क्लोजिंग जो है बहुत ही क्रूशियल लेवल पे हुआ। इवन आज फर्स्ट हाफ में निफ्टी फिफ्टी जो है तेईस हज़ार पाँच सौ को भी ब्रेक करके करीब करीब तेईस हज़ार चार सौ तक पहुंच गया था। तो दोस्तों मैं इसी पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे मेंशन किया एक्चुअली कल अगर तेईस हज़ार पाँच सौ इसके ऊपर अगर टिक गया तो बहुत अच्छी बात है, मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं या थोड़ा कंसोलिडेट भी कर सकता है, थोड़ा वॉलेटाइल भी हो सकता है। बट इन केस ऐसा नहीं हुआ, मतलब तेईस हज़ार की तेईस हज़ार पाँच सौ के ऊपर होल्ड नहीं कर पाया और नीचे लेवल ब्रेक हो गया, उस केस में गिरावट होगा। तो अब क्लियर हो चुका है कि मैं किस पॉइंट ऑफ व्यू से किस बेसिस पे थंबनेल के ऊपर मेंशन किया। अगर ऐसा नहीं हुआ तो बाजार में गिरावट हो सकता है, ठीक है। तो अगर तेईस हज़ार पाँच सौ के ऊपर सस्टेन नहीं किया उस केस में नीचे जा सकता है। और कल तेईस हज़ार पाँच सौ दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट लेवल, ये लेवल के ऊपर टिकना जरूरी है। अब क्योंकि कल निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी है तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी आज जस्ट तेईस हज़ार पाँच सौ इक्कीस पॉइंट पे क्लोजिंग दिया, तो कल फर्स्ट हाफ बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। और दूसरी बात यह है कि बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी भले ही देखिए आज सेकेंड हाफ में हमने देखा ऑलमोस्ट वही कितना होगा, ढाई बजे के आसपास अपना ऑल टाइम हाई टच किया, ऑलमोस्ट बावन हज़ार के जस्ट नीचे, जस्ट नीचे, बहुत नीचे नहीं, जस्ट नीचे, और क्लोजिंग दिया इक्यावन हज़ार चार सौ पचास पॉइंट पे। कल बैंक निफ्टी के लिए फिफ्टी वन थाउजेंड यानी इक्यावन हज़ार ये बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, बिकॉज इस पर्टिकुलर लेवल पे बैंक निफ्टी जो है सिर्फ एक ही बार आया था। एक बार कब आया था? जिस दिन इलेक्शन की रिजल्ट आउट होता उसके ठीक एक दिन पहले, याद करके देखिए सोमवार के दिन जिस दिन बाजार पे बम पर रैली हुआ था, है कि नहीं, उस दिन हमने देखा था फिफ्टी वन थाउजेंड का आंकड़ा क्रॉस किया था। उसके बाद तो नेक्स्ट डे एकदम भुस हो गया, ठीक है। तो जिस वजह से कल फिफ्टी वन थाउजेंड पे एक और बार टेस्ट हो सकता है, इनकेस अगर यहाँ पे रुक गया तो अच्छी बात है, अदरवाइज थोड़ा नीचे जा सकता है। और निफ्टी फिफ्टी के लिए कल मैं बोल यहाँ पे कहूँगा सिर्फ एक ही लेवल मैं कहूँगा, वह है तेईस हज़ार पाँच सौ। कैसे भी करके इसके ऊपर होल्ड करना है, अगर होल्ड के कर गया तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज नीचे अगर गिरावट हुआ तो मेरे हिसाब से तेईस हज़ार साढ़े तीन सौ तक जा सकता है, ठीक है। बाकी दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट्स वगैरह है, कोई भी क्वेरीज है, सवाल है, कमेंट करके बताइए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।